हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेकर है मैं मनोविकार सेक्सरोग सम्मोहन और वैसन मुक्ति तग्या हूं मैं आपको बताने वाला हूँ कि कि आपको आपके जिन्दगी में कुछ चाहिए तो आपको पहले यह उसका निर्ने लेना पड़ेगा कि आपको चाहिए करें कि मुझे चाहिए और कॉंसी चीजए पक्का रखना पढ़ेंगा मन में होता गया है कि हमको क्या चाहिए हमको पुरा मालूमी है कि अगर चाहिए कि अकर जंदगी में तो पिर वह चहात के लिए एक्षाश कर सकते ह। जब आप बच्चे थे, तो आपको जो चाहिए, वो आप कुछ ना कुछ करके मिला ही ले दे थे, इसा भूग लगिये तो चिल्ला, चिक्खे, फिर डूथ मिल जाता था या चिल्ला के आपको खाना मिल जाता था, खाना खिला थी माँ, आपको कपड़े पहना है तो जो कपड अब आब फिश्रांबाब कर के वाप अपूश्रीन कर देते या मावबाप से लेते थे कहाた को आपो कपड आपको खाना जी आपको शोना इसा नियाता कि मैं मंगु कि न मंगो वसे मिलेंगा कि में मिलेंगा और अपन कोया इंदिभिशन नए था आप खुल के मांग देते और वो मिला लेते जैसे जैसे आप बड़े होते गए चार साल पांस साल छे साल जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है वैसा वैसा उसके ऊपर फिर माबाप एक बाहर से प्रेशर डालते है समस्कार करते रहते है कि अरे यहां से कुछ नहीं मारना चाहि गेस्ट अपने घर में महमान आया तो अच्छा भरताओं जाहिए फ्र उसको हाथ लगाने का नहीं है यह अच्छा नहीं है इससे दूर रहो फिर ठाली में खाना छोड़ने का नहीं है आपको अच्छा भी नहीं लगता हूँगा तबी भी खाना चीये ने तो लोmittel क्या बो उनके सामने एक्टम गुडबायकर करके रहना चाहिए वह आगे तो उनको गुड आ लिए बाहर से आपको प्रहर चाहिए उसके लिए आपको प्रेशराइब के आ गया पैसे क्या जर्ड़ाटी ऊपर उपया है क्या आप बहुत ही सिल्फिश होड़ी आप सिरो अपने विचार करते हो और लोगों यह नहीं करना चीह है और वहां से आपका व्यक्तिमत को बनता गया तो पिर бच्चों को ऐसा नी रहता है कि कि उसका Self-Expression नहीं है ऐसा होती ही बच्चों को समझती है आप बच्चों को पूछो की तुसे क्या बनने का है बोलता पुलिस ऑफिसर जैसा हम बनते रहते हैं वैसे लोगों को क्या चाहिए वहसा हम बनते रहते हैं लोगों को कह चाहिए जैसा डेडी को यह चाहिए कि लड़का डॉक्टर बनना चाहिए इसलिए आपको मेडिकल कॉल में जाना पड़ा आपके मदर को चाहिए कि घर में काम करने वाली बहुँ खेले आना चाहिए इसलिए वह आपको शादी करनी पड़ी यह आपको आर्ट्स में बहुत इंट्रेस्ट है मगर आर्ट का इंट्रेस्ट आपको छोड़के आपको एक जॉब लेना पड़ा क्योंकि आपने इंजिनरी की डिगरी हासिल कर लिया तो जो भी मतलब आपने क्या किया है कि लोगों को क्या आपके आजू-बाजू-बारे लोगों को क्या चाहिए वैसा आप करते गए और वो हिसाब से फिर आपका जीवन आप बिताते गए आपको यह नहीं पता कि आपको क्या चाहिए आपको जो चाहिए वो तो उसमें दबी कर लिए और फिर वहां मतलब वह सामने रख के उसका उसका काम करने चलूब कर दिया उसके अपर पूरा फोकस किया उसके वाट्यंशन करिया लक्षय पूरलक्ष्पूरा उसके उपर जैन्दिवित काँद कर लिया वो आपको सोचके वो जो आपका self expression है आपके आत्म अभिवक्ति है वो आपको धुनना है वो आपको फुली बाहर लाना है और आपको जैसी जिन्दगी चाहिए वैसी जिन्दगी आपने के ना है तो आज से 5 साल का गोल पका करो आपको क्या चाहिए वो लिखो कि मुझे ये चाहिए ये चाहिए ये चाहिए ये चाहिए मेरे कुछ जिन्दगी में ये करना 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 अशा पुरा लिखो कम से को 100 एटम उसमें लिखो कि आपको करना क्या है लाइफ में आपको चाहिए क्या और उसके उपर फोकस करके एक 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 हासिल करो उसमें लाइफ जिन में मज़ आएगा आपके काफी सारे लोग ऐसे होंगी कि उनको मालूम ही नहीं है मैं जो बोल रहा हूँ यह वो सब दब दब की जीवन जी र आपके वाटसेप ग्रूप के उबर डालो फेस्बूक के उबर डालो सब्सक्राइब करो लाइक करो थैंक्यू बेरी मुच